आप देख रहे हैं घटना चक्र पूर्वावलोकन सीरीज। इस सीरीज में हम लोग physics को, physics हो या फिर history, polity, geography, economics, general studies के हर एक टॉपिक को बहुत डिटेल में कवर करेंगे और इस सीरीज के बाद आपको जनरल स्टडीज के क्वेश्चंस नहीं डराएंगे। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha halt 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर कीजिएगा, जिससे हमें एक मोटिवेशन, हमें एक मनोबल मिलेगा अच्छे से अच्छे कंटेंट आप तक पहुँचाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज physics में यूनिट्स एंड measurement और इसके क्वेश्चंस को हमें अभी हम अभी लगाएंगे और डिटेल में लगाएंगे। एक एक ऑप्शन को पोस्टमार्टम, एक एक ऑप्शन का यहाँ पर पोस्टमार्टम करेंगे। साथ ही इसके क्लासेस भी चलाई जा रही हैं, अगर आप उसे नहीं देख रहे हैं तो जरूर देखिए, आपको सारी जितना भी कंफ्यूजन है आपके मन में सब कुछ आपका दूर हो जाएगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहला यहाँ पर दिया गया है कि बताइए कौन सी नीचे में दिया गया कौन सा ऐसा भौतिक राशि है जो मूल भौतिक राशि है। अच्छा, हम लोग जानते हैं कि फंडामेंटल, सबसे पहले हमने जब इसका क्लास किया था तो हमने देखा था कि सबसे पहले फंडामेंटल क्वांटिटी क्या है, क्वांटिटी क्या है और फंडामेंटल क्वांटिटी कितने हैं। तो हमने देखा था कि फंडामेंटल क्वांटिटी सात हैं। कितने? सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं। और कौन कौन से सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं? तो सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है हमारे पास। लेंथ है आपका, टाइम है, मास है, इलेक्ट्रिक करंट है और आ, हमारा क्या है, क्या बोलते हैं, टेम्परेचर है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, एक मिनट, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। तो ये सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है। बाद बाकी एक दो सप्लीमेंट्री यूनिट, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी जैसा कि हमने देखा था, सप्लीमेंट्री यूनिट प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल, बाद बाकी जितने भी हैं वो डिराइव्ड यूनिट है, डिराइव्ड क्वांटिटीज हैं, तो उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है। अच्छा, लेंथ का यूनिट जो है वो क्या है? लेंथ का यूनिट मीटर होता है, टाइम का यूनिट एसआई सिस्टम में, ठीक है, एसआई सिस्टम में, एसआई यूनिट सिस्टम में लेंथ का यूनिट मीटर होता है, टाइम का यूनिट सेकेंड होता है, मास का यूनिट किलोग्राम होता है, इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट एम्पियर होता है, टेम्परेचर का यूनिट केल्विन में होता है, वहीं पर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का यूनिट होता है आपका मोल में और ल्यूमिनस इंटेंसिटी का यूनिट होता है कैंडेला। तो ये सात यूनिट में फंडामेंटल क्वांटिटी जो है यहां पर दिया हुआ, बताइए उनमें से यहां पर कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इलेक्ट्रिक करंट होगा जो कि फंडामेंटल क्वांटिटी है दोस्तों। अच्छा, बात करते हैं फोर्स की, तो फोर्स का यूनिट क्या होता है? हम जानते हैं force is equal to, according to Newton second law, आप लोग जानते होंगे force is equal to mass into acceleration. क्या होता है? Force is equal to mass into acceleration. अगर किसी ऑब्जेक्ट पर आप देखिए सारे के सारे ऑब्जेक्ट का कुछ ना कुछ मास होता है, अगर किसी ऑब्जेक्ट पर कितना फोर्स लगाया जा रहा है और फोर्स लगाने के बाद वो कितना वेलोसिटी गेन किया और कितना एक्सेलरेट हुआ वो, तो अगर उसके मास और एक्सेलरेशन को मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आपका फोर्स का अमाउंट आपको मिल जाएगा, फोर्स का मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। अच्छा, बात कर लेते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन, तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा? मास का होता है केजी, एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसके बारे में हम लोग जानते हैं, और केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है फोर्स का यूनिट। बाद बाकी फोर्स का यूनिट न्यूटन साहब के नाम पर रखा गया है, तो यहाँ से हो जाएगा फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन। इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट होता है एम्पियर। वेलोसिटी का यूनिट अभी हमने देखा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है वेलोसिटी का यूनिट। वर्क का यूनिट क्या होता है? अच्छा, वर्क जो होता है मतलब कि फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। इसका हम लोग जब वर्क एनर्जी एंड पावर करेंगे तो वहां भी हम लोग देखेंगे कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पर हम फोर्स लगा रहे हैं और फोर्स लगाने के बाद अगर किसी ऑब्जेक्ट पर हम फोर्स लगा रहे हैं और फोर्स लगाने के बाद वो कितना डिस्प्लेस हुआ, जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें वहां उसका वर्क मिल जाएगा। तो वर्क इज इक्वल टू क्या होता है? वर्क इज इक्वल टू होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, यानी कि न्यूटन मीटर हो जाएगा वर्क का यूनिट, और वर्क के न्यूटन मीटर को कहा जाता है जूल में भी इसको मेजर किया जाता है, तो वर्क का यूनिट जूल होता है एसआई सिस्टम में। ये सारे के सारे यूनिट हम लोग एसआई सिस्टम में बात कर रहे हैं। अगर सीजीएस यूनिट में पूछा जाएगा तो उसके लिए अलग से बात कर लेंगे। अब हम लोग चलते हैं आगे। कहता है कि the unit of power, power का यूनिट क्या है? तो पावर का यूनिट होता है वॉट। इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। यहां से हम सीधी सीधा बात इस प्रकार से इसको समझ सकते हैं कि अगर किसी, किसी काम को, अगर किसी काम को समय के संबंध, समय से संबंधित देखा जाए या फिर समय के रेस्पेक्ट में अगर किसी काम को देखा जाए तो वो पावर कहलाता है। जैसे कि अगर आपको बोल दिया जाए कि ये दस दिनों का काम है लेकिन तुम्हारे अंदर पावर है तो ये एक दिन में करके दिखाओ, तो यहाँ क्या हुआ, समय को ध्यान में रखते हुए बात किया गया। समय के रेस्पेक्ट में अगर कोई पावरफुल आदमी है तो उसका काम चुटकियों में हो जाता है, और कोई अगर पावरफुल नहीं है तो उसके काम में देरी होता है। तो अगर समय कम लगा तो आप ज़्यादा पावरफुल हैं, समय ज़्यादा लगा किसी काम को करने में तो आप कम पावरफुल हैं। तो इसका मतलब ये है पावर इज इक्वल टू क्या हो जाता है, वर्क पर यूनिट टाइम। समय अगर कम लगा तो पावर ज़्यादा, समय अगर ज़्यादा लगा तो पावरफुल कम है। ठीक है, तो ये बात है। अच्छा, यहां से हम कह सकते हैं कि वर्क इज इक्वल टू क्या हुआ, power is equal to work per unit time, power is equal to work per unit time. तो वर्क का यूनिट तो हम लोग अभी देखें जूल होता है, और टाइम का यूनिट जूल सेकेंड होता है, तो इसको हम लोग पावर का यूनिट कह सकते हैं जूल सेकेंड इनवर्स। अभी हम लोगों ने देखा था वर्क का यूनिट न्यूटन मीटर भी होता है और सेकेंड, तो इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं newton metre per second, newton metre second inverse. और न्यूटन को और अगर तोड़ दिया जाए KG metre per second square, तो इस प्रकार से आप यूनिट भी निकाल सकते हैं आसानी से। और पावर का यूनिट जूल सेकेंड इनवर्स को वॉट भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वॉट भी कहा जाता है। हर्ट्ज किसका यूनिट है? हर्ट्ज जो है, एक मिनट इसका पेन चेंज कर लेते हैं ताकि अगर आपको इसी तरह का पीडीएफ चाहिए लिखा हुआ कि जो यहाँ हम लिख रहे हैं वो पीडीएफ में चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा। हर्ट्ज जो है वो किसका यूनिट है? तो आपने कभी फ्रीक्वेंसी का नाम सुना होगा, आवृत्ति का नाम सुना होगा, तो फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी का यूनिट हर्ट्ज होता है, मतलब कि वन पर यूनिट टाइम या फिर टाइम इनवर्स, टाइम इनवर्स या फिर इसको टाइम इनवर्स, इसको यूनिट में हम कहते हैं सेकेंड इनवर्स, और सेकेंड इनवर्स को ही हर्ट्ज कहा जाता है। तो फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज। और उसके बाद यहां पर जो आपका वोल्ट दिया गया है, वोल्ट किसका यूनिट है? तो इलेक्ट्रिक वोल्टेज या फिर पोटेंशियल डिफरेंस या फिर पोटेंशियल का जो यूनिट होता है वो आपका होता है इलेक्ट्रिक, ये होता है आपका वोल्ट होता है। वॉट तो हम लोगों ने देख लिया, यहाँ एक और ऑप्शन दिया गया है जिसका नाम है न्यूट्रॉन। अच्छा, आपको बताना है ये बात कि बताइए न्यूट्रॉन क्या है, न्यूट्रॉन कोई यूनिट है, न्यूट्रॉन क्या है? तो न्यूट्रॉन आपका सब एटॉमिक पार्टिकल है। देखिए दुनिया में जितने भी मैटर हैं, दुनिया में जितने भी मैटर है वो सब के सब एक एटम से बने हैं। मैटर हो, सब्सटेंस हो, ऑब्जेक्ट हो, एटम से बने हैं। और एटम जो है, एटम को जब तोड़ा गया तो देखा गया कि एटम एक सब एटॉमिक पार्टिकल में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, इसमें से यहाँ न्यूट्रॉन दिया गया है। तो न्यूट्रॉन के बारे में बात कर लेंगे कि जो एटम है, एटम के नाभिक में, एटम के न्यूक्लियस में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। प्रोटॉन जो है पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल है, जबकि न्यूट्रॉन के ऊपर जीरो चार्ज होता है। न्यूट्रॉन के ऊपर क्या होता है, जीरो चार्ज, यानी कि ये चार्जलेस होता है। न्यूट्रॉन की खोज किसने करी थी, तो चैडविक साहब ने की थी। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक साहब ने, जेम्स चैडविक ने 1932 में किया था। तो ये हम लोगों ने देख लिया। अब हम आगे देखते हैं। देखिए विद्युत शक्ति की इकाई भी, यानी कि इलेक्ट्रिकल पावर की यूनिट भी क्या होती है, वॉट होता है। इलेक्ट्रिकल पावर का यूनिट भी क्या होता है, वॉट ही होता है। तो ये हम लोगों ने देख लिया। कूलम्ब किसका यूनिट है, कूलम्ब है आपका इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट। कूलम्ब आपका किसका यूनिट है, इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट, यानी कि विद्युत आवेश का यूनिट होता है कूलम्ब। वोल्ट किसका यूनिट है, इलेक्ट्रिकल वोल्ट का, और एम्पियर किसका यूनिट है, इलेक्ट्रिकल करंट का। तो ये हम लोगों ने देखा। अब हम देखते हैं कि द यूनिट ऑफ फोर्स क्या होता है। यूनिट ऑफ फोर्स न्यूटन होता है, अभी हम लोगों ने देखा था। तो सबसे पहले इसके बारे में चलिए थोड़ा सा इसमें डिस्कस कर लेते हैं। Force is equal to M into acceleration, मतलब force is equal to M A, F बराबर M A, Newton second law में ऐसा कहा गया है। और मास का यूनिट हम लोगों ने देखा केजी, एक्सेलरेशन का यूनिट मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और इसको हम लोग न्यूटन भी कहते हैं। फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है, न्यूटन साहब के नाम पर रख दिया गया है फोर्स का यूनिट न्यूटन। अच्छा, ये तो एसआई सिस्टम में बात हुआ, ठीक है। ये सिस्टम कौन से सिस्टम में बात हुआ, एसआई सिस्टम में। अगर सीजीएस सिस्टम में बात करें, सीजीएस सिस्टम में तो फोर्स का यूनिट क्या होता है, डाइन होता है। फोर्स का यूनिट डाइन होता है। अच्छा, यहां से तो हम लोगों ने ये सब देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं आगे। फर्मी, फर्मी किसका यूनिट है? फर्मी जो है कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है एग्जामिनेशन में कि बताइए कि इनमें से कौन सा लंबाई का मात्रक है या फिर नहीं। तो अगर उसमें फर्मी दे दिया जाएगा तो आपको बताना होगा कि फर्मी जो है एक लंबाई का यूनिट है, डिस्टेंस का यूनिट है, दूरी का यूनिट है, लेकिन लंबा दूरी का यूनिट है या फिर छोटी सी दूरी का यूनिट है आपका फर्मी। तो फर्मी जो है आपका छोटी लंबाई का, छोटी लंबाई का या फिर छोटी दूरी का यूनिट है आपका फर्मी। तो यहां पर यह कह सकते हैं कि बहुत छोटी दूरी का, बहुत छोटी दूरी का, छोटी लंबाई का यूनिट है आपका फर्मी। और इसका यूज हम लोग क्यों करते हैं, तो इसका यूज करा जाता है एटॉमिक साइज। एटॉमिक साइज जो एटम है, एटम का साइज कितना होता है, बहुत कम होता है, और एटम के साइज को मेजर करने के लिए एटॉमिक साइज को, एटॉमिक साइज मेजर किया जाता है फर्मी यूनिट से। एटॉमिक साइज को मेजर किया जाता है फर्मी यूनिट से। और फर्मी को, फर्मी यूनिट को हम लोग फिमेटोमीटर भी कहते हैं, जो मेजर करते हैं उसको फिमेटोमीटर भी कहते हैं।
उसके बाद अगर बात करें कि अगर एटॉमिक साइज की बात आई तो बताइए एक प्रोटॉन का, एक प्रोटॉन का रेडियस कितना होगा, एक प्रोटॉन का रेडियस कितना होगा। अगर फर्मी में पूछा जाए तो 1.2 फर्मी होता है और फर्मी को डिनोट किया जाता है एफएम से, और एक फर्मी के बराबर होता है, एक फर्मी बराबर कितना होता है ten to the power minus fifteen. इस प्रकार के क्वेश्चन भी डायरेक्ट आपसे पूछ लिए जाते हैं। क्या इस प्रकार के क्वेश्चन भी डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं? चलिए हमने ये देखा, अब हम देखते हैं आगे। बताइए वर्क का यूनिट क्या है, वर्क का यूनिट क्या है, तो इसके बारे में हम लोग बात, तो अभी हम लोगों ने देखा था work is equal to force into displacement, और फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है, डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या है, मीटर है, और इसको हम लोग न्यूटन मीटर, फोर्स का एसआई यूनिट क्या हो गया, न्यूटन मीटर, और फोर्स का एसआई यूनिट क्या होता है, न्यूटन, अ, क्या बोलते हैं, फोर्स का ऐसे जूल भी कहते हैं, ठीक है, जूल फोर्स का, ए, वर्क का यूनिट, वर्क का यूनिट जूल भी होता है। और इसके बाद ये तो एसआई सिस्टम में हो गया, अगर सीजीएस सिस्टम में पूछ लिया जाए तो अभी हमने देखा था कि सीजीएस सिस्टम में वो जो फोर्स का यूनिट होता है वो आपका डाइन होता है, सीजीएस सिस्टम में फोर्स का यूनिट डाइन होता है, और जो लेंथ का यूनिट होता है वो सीजीएस सिस्टम में सेंटीमीटर होता है, इसमें कोई बात नहीं। और सीजीएस सिस्टम में जो, जो है वर्क का यूनिट अर्ग में कहा जाता है, अर्ग में काउंट किया जाता है। और इसका अगर डायमेंशनल फॉर्मूला आपसे पूछ लिया जाए तो डायमेंशनल फॉर्मूला लिखने के लिए आपको बताया गया है, बिल्कुल बताया गया है, जैसे कि KG metre per second square newton को किस प्रकार से हम लिखेंगे, तो यहाँ थोड़ा सा आपको समझा देते हैं। KG metre per second square, KG को क्या, केजी को का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, मास का एम होता है, एम का मतलब लेंथ का एल होता है और टी माइनस टू, तो न्यूटन का ये हो गया। और मीटर अगर यहाँ पर लग जाए, साथ ही साथ मीटर लग जाए, तो यहाँ क्या हो जाएगा, M L square T minus two, ठीक है। तो ये हो गया आपका वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला। ये क्या हो गया, वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये सब आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। चलिए इसका डायमेंशनल फॉर्मूला भी अगर आपसे कभी कोई पूछ ले तो ये आप बता सकते हैं। ऐसे डायमेंशनल फॉर्मूला निकालने के लिए भी हमने आपको बताया है। वॉट का यूनिट क्या होता है, पावर, वॉट किसका यूनिट, पावर का यूनिट, न्यूट्रॉन के बारे में भी बात किया। और जो डाइन है वो किसका यूनिट है, तो जो न्यूटन है या फिर ये कहें कि फोर्स का सीजीएस सिस्टम में यूनिट डाइन में हम लोग मेजर करते हैं। कहता है यहां पर the unit of electrical resistivity of a conductor. तो देखिए सबसे पहले आपको यह बताना है कि कोई भी कंडक्टर है, कोई भी कंडक्टर है, कोई भी चालक है, वो अपने अंदर से इलेक्ट्रिक करंट को पास करने देता है या नहीं। तो जी हाँ, इलेक्ट्रिक करंट को पास करने देता है। और किसी भी कंडक्टर का अपने अंदर से, अपने अंदर से इलेक्ट्रिक करंट को पास करने देने की जो क्षमता होती है, जो एबिलिटी होती है, उसे उसका कंडक्टिविटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, उसे उसका कंडक्टिविटी कहा जाता है, जिसे चालकता कहते हैं हिंदी में, ठीक है, जिसे चालकता कहते हैं। और किसी भी कंडक्टर का, किसी भी कंडक्टर का इलेक्ट्रिक करंट को अपोज भी किया जाता है, इलेक्ट्रिक करंट, क्योंकि देखिए हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट तो कोई नहीं होता, तो इलेक्ट्रिक करंट अगर पास कर रहा है तो वहां पर कुछ ना कुछ ऐसा प्रॉपर्टी होगा जो कि इलेक्ट्रिक करंट को अपोज भी करता होगा। तो इलेक्ट्रिक करंट को अपोज करने की जो प्रॉपर्टी होती है, जो एबिलिटी होती है किसी भी इलेक्ट्रिक कंडक्टर की, वो उसका इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी कहलाता है, यानी कि प्रतिरोधकता। प्रतिरोधकता, प्रतिरोध रास्ते में क्या कर रहा है, क्रिएट कर रहा है, तो उसका प्रतिरोधकता हो गया। मतलब इतना एबिलिटी है कि वो उसको, कितना एबिलिटी है कि अपने रास्ते से इलेक्ट्रिक करंट जो पास कर रहा है उसको वो रोक पाए, अपोज कर पाए, तो ये होता है प्रतिरोधकता। देखिए रेसिस्टिविटी को अगर आपको देखना है तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस के बारे में जानना होगा। इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध, जो जो भी इलेक्ट्रिक करंट के रास्ते में जो अपोजिशन क्रिएट होता है वो वहां का रेजिस्टेंस कहलाता है, और रेजिस्टेंस इज इक्वल टू होता है R is equal to rho L by A. चलिए यहां पर आप डायरेक्ट इसे समझ सकते हैं। ऐसे जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पढ़ेंगे physics में तो इसको डिटेल में करेंगे। R is equal to rho L by A, और एल क्या है, लेंथ है, ए क्या है, क्रॉस सेक्शनल एरिया है किसी भी कंडक्टर का, किसी भी वायर का। तो यहां से अगर हम लोग लिखें, ये क्या है आपका, ये है आपका इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी, ये क्या है, रेजिस्टेंस है, और ये है आपका इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी। रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, ओम होता है, और इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का यूनिट हम यहां से निकाल सकते हैं। इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी का यूनिट आर, ए चला जाएगा ऊपर और एल चला आएगा नीचे। आर का यूनिट क्या हो गया, ओम हो गया, ए का यूनिट मीटर स्क्वायर हो गया और एल का यूनिट मीटर हो गया, तो मीटर से मीटर कट गया और आपका बचा ओम मीटर। तो यहां से क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी का यूनिट यहां ये हो जाएगा ओम मीटर हो जाएगा। याद रखिएगा इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी का यूनिट विद्युत प्रतिरोधकता की यूनिट हो गई आपकी ओम मीटर। एम्पियर किसका यूनिट, करंट का, volt, electric voltage, potential difference, potential का यूनिट, और फैराड होता है आपका, याद रखिएगा कैपेसिटेंस का यूनिट। कैपेसिटर, एक कोई कैपेसिटर के बारे में आप लोग जानते होंगे, जो पंखा में आप लोग इस प्रकार का गोल गोल लगाते हैं, जिसे कंडेंसर कह के आपको लोग लेकर के आते हैं, वो आपका कैपेसिटर कहलाता है। और कैपेसिटेंस का, कैपेसिटर के कैपेसिटेंस का यूनिट आपका फैराड में मेजर किया जाता है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है। देखिए प्रकाश वर्ष, ऐसा लग रहा है कि ये लाइट का इकाई है क्या? क्या कोई लाइट का इकाई है? नहीं। ये प्रकाश वर्ष, अच्छा वर्ष दिया गया है तो क्या टाइम का इकाई है? टाइम का इकाई है नहीं। टाइम का यूनिट है नहीं। एज का यूनिट है, किसका यूनिट है भैया? तो प्रकाश वर्ष डिस्टेंस का यूनिट है। प्रकाश वर्ष डिस्टेंस का यूनिट है, मतलब स्पेस में, खगोलीय मतलब ब्रह्मांड में, स्पेस में प्रकाश के द्वारा, प्रकाश के द्वारा, लाइट के द्वारा एक साल में जितनी दूरी तय की जाती है उसी को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। वन लाइट ईयर, एक साल में प्रकाश के द्वारा, लाइट के द्वारा जितनी दूरी तय की जाती है उसे कहा जाता है one light year is equal to होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre. याद रखिएगा, मेरे साथ बोलिए, one light year is equal to nine point four six into ten to the power fifteen metre. हम लोगों ने इतना देख लिया, अब हम लोग चलते हैं आगे। एक पार्सेक, देखिए पार्सेक अभी हमने लाइट ईयर देखा था, तो लाइट ईयर जो खगोलीय दूरी में, मतलब जब आकाश में निर्वात में लाइट के द्वारा तय की गई दूरी को क्या कहा जाता है, पार्सेक कहा जाता है, सॉरी लाइट ईयर कहा जाता है। और उसी उसी दरमियान में, उसी कड़ी में लंबी दूरी को, लंबी खगोलीय दूरी को, लॉन्ग डिस्टेंस को मेजर करने के लिए पार्सेक नाम का यूनिट का यूज किया जाता है। दूरी को मापने में पार्सेक का यूज किया जाता है। जैसे कि अभी हमने देखा छोटी-छोटी इकाइयों को, छोटी दूरियों को मापने के लिए जैसे हमने देखा था फर्मी, नैनोमीटर, ये सब है। तो उसी प्रकार से ऊपर में पार्सेक है, बड़ी-बड़ी दूरियों को मापने का इकाई पार्सेक है, लाइट ईयर है, जो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है एयू जो होता है वो सब है। तो एक पार्सेक बराबर क्या होता है वही यहाँ से पूछा जा रहा है, एक पार्सेक क्या होता है। देखिए यहाँ पर इसका सीधा सा मतलब आप समझ सकते हैं कि पार्सेक जो है आपका खगोलीय दूरी को, लंबी खगोलीय दूरी को मेजर करने का यूनिट है। और पार्सेक किसका शॉर्ट फॉर्म है, तो पैरालैक्टिक, पैरालैक्टिक पैरालैक्टिक सेकेंड को शॉर्ट फॉर्म में बोल दिया जाता है पार्सेक। और वन पार्सेक बराबर होता है आपका, याद रखिएगा, three into ten to the power sixteen metre, three into ten to the power sixteen metre. और अभी हमने देखा था one light year equal to होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre. इसका मतलब क्या है, लाइट ईयर से पार्सेक बड़ा यूनिट है और एक पार्सेक बराबर क्या होता है, एक पार्सेक बराबर होता है, याद रखिएगा, three point two six light year. एक पार्सेक बराबर three point two six light year होता है। पार्सेक लाइट ईयर से बड़ा यूनिट है 3.26 लाइट ईयर। और यहां पर कौन सा ऑप्शन है जो आपका मैच कर रहा है, तो यहां पर ऑप्शन है बी 3.25 लाइट ईयर। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। यहां पर कहता है माप की वो कौन सी इकाई है जिसमें हम 0.39 से अगर मल्टीप्लाई कर दे तो इंच प्राप्त हो जाता है। देखिए यहां पर मिलीमीटर में 0.39 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या इंच प्राप्त होगा? जी नहीं। मीटर में 0.39 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या इंच प्राप्त होगा? नहीं, क्योंकि मीटर से तो इंच छोटा है सेंटीमीटर में। तो देखते हैं एक सेंटीमीटर के बराबर होता है, एक सेंटीमीटर बराबर होता है 0.339 इंच, ये आपको पता होना चाहिए। एक सेंटीमीटर के बराबर होता है 0.39 इंच और 2.54 सेंटीमीटर के बराबर होता है एक इंच, ये तो आपको पता ही होगा। तो सेंटीमीटर वाले यूनिट में, किसी भी सेंटीमीटर वाले यूनिट में अगर 0.39 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, जितना 0.39 से मल्टीप्लाई करेंगे उतना वो इंच ज्यादा जाता जाएगा। तो एक सेंटीमीटर बराबर होता है 0.39 इंच। तो यहां से क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर में 0.39 से मल्टीप्लाई करने से आपका क्या प्राप्त होता है, इंच प्राप्त होता है। आगे देखिए कोई 6 फीट लंबा व्यक्ति है, देखिए 6 फीट लंबा, देखिए आपको यूनिट का कन्वर्जन पता होना चाहिए। 6 फीट लंबा कोई व्यक्ति है और उसकी ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी, नैनोमीटर में कैसे निकालेंगे, तो ये सब आपको कन्वर्जन अगर पता होगा तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए सबसे पहले अगर 6 फीट लंबे व्यक्ति को नैनोमीटर में चेंज करना है तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि 6 फीट में कितना नैनोमीटर या फिर 1 फीट में कितना नैनोमीटर, 1 नैनोमीटर में कितना मीटर, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। आप जानते हैं कि 1 नैनोमीटर बराबर कितना मीटर होता है, 1 नैनोमीटर बराबर होता है Ten to the power minus nine metre होता है या नहीं? तो जी हाँ, ten to the power minus nine metre एक नैनोमीटर बराबर होता है। वहीं पर एक फीट के बराबर क्या होगा? एक फीट के बराबर होता है zero point three zero five metre. क्या होता है? Zero point three zero five metre. अच्छा, अगर आपको फीट को नैनोमीटर में चेंज करना है, देखिए यहां पर बात समझिएगा, फीट को नैनोमीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको ten to the power minus nine metre से क्या करना होगा, भाग कर देना होगा, भाग कर देना होगा और मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा, आपका बच जाएगा, बन जाएगा नैनोमीटर। ठीक है, नैनोमीटर ये एक फीट, एक फीट जो है आपका बन जाएगा जी, यहाँ से क्या हो जाएगा zero point three zero five zero five ten to the power minus nine ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा, ten to the power nine metre हो जाएगा। ठीक है, और इसको और हम अगर ये करके लिखे, इसको और ज़्यादा ये करके लिख, लिख दे, यहाँ से क्या होगा, ये वाला काम हो जाएगा। तो ये अगर दो दशमलव, ये जो पॉइंट है इसको इधर बढ़ा दिया जाए, इसको अगर बढ़ा दिया जाए, दशमलव को अगर दो पॉइंट अगर बढ़ा दिया जाए, घसका दिया जाए, तो क्या होगा, यहाँ पर दो पॉइंट आपको क्या करना होगा, घटाना होगा। ये सब आपको पता होगा, बेसिक मैथमेटिक्स है, ten to the power seven metre. तो एक फीट में कितना, एक फीट में, एक फीट में कितना नैनोमीटर, एक फीट में कितना नैनोमीटर, तो यहाँ से हम लोगों ने क्या देख लिया, एक फीट में अभी हमने निकाला कि एक फीट में होता है तीस पॉइंट पाँच into ten to the power seven metre. याद रखिएगा, एक फीट में तीस पॉइंट पाँच into ten to the power seven metre, तो छः फीट में क्या हो जाएगा, छः फीट में मल्टीप्लाई कर दीजिए भाई, छः फीट में मल्टीप्लाई कर दीजिए छः से, और छः से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, छः या अठारह, और ये वाला ऑप्शन आपको मिलेगा एक सौ तिरासी into ten to the power seven metre nanometre. क्या एक सौ तिरासी into ten to the power nanometre. तो यहाँ से आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं, बेसिक मैथमेटिक्स है, यहाँ से कर सकते हैं। एक फीट में तीस पॉइंट पाँच ten into ten to the power seven में नैनोमीटर, नैनोमीटर में कितना मीटर होता है ये पता है, एक फीट में कितना मीटर होता है, तब जाकर के हमने निकाल लिया। अब आगे देखते हैं, तो जो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, एक नैनोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है, एक nanometre ten to the power एक नैनोमीटर। अच्छा, यहाँ पर क्या होगा, गड़बड़ी हो जाएगा, जैसे कि अभी हमने बिना देखे यहाँ सेंटीमीटर मीटर को नहीं देखा और मैंने ऑप्शन को टिक, टिक लगा, अभी टिक लगा रहे थे हम कि एक नैनोमीटर में, यहां से क्या हो जाता, अभी गलती हो जाता, सेंटीमीटर हमने देखा नहीं था, हमने डायरेक्ट इसको टिक कर दिया। तो इसके लिए यहां पर ध्यान से इन सबको देखना होगा। देखिए सबसे पहले एक नैनोमीटर सेंटीमीटर में यहां पर चेंज करना है, एक नैनोमीटर को सेंटीमीटर में चेंज करना है, तो एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है ये भी आपको पता है, ten to the power minus nine metre होता है, ten to the power minus nine metre होता है। अच्छा, एक मीटर के बराबर क्या होता है, एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर। तो ten to the power minus nine metre को अगर हमें चेंज करना है सेंटीमीटर में, ठीक है, एक नैनोमीटर को अगर सेंटीमीटर में चेंज करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो यहाँ पर मीटर है इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दीजिए, ये जो यहाँ मीटर है उसको सेंटीमीटर में, एक मीटर बराबर होता है 100 सेंटीमीटर, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं ten to the power minus nine into metre को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे, एक मीटर बराबर होता है 100 सेंटीमीटर, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं ten to the power minus seven centimetre, कितना कितना नैनोमीटर के बराबर, एक नैनोमीटर के बराबर। देखिए आपको कन्वर्जन पता होना चाहिए, छोटे से जब बड़े में जाते हैं, ठीक है, बड़े से छोटे में जब आते हैं, बड़े से बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में, बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में आते हैं तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। और जब छोटे यूनिट से छोटे यूनिट से बड़े यूनिट की ओर जाते हैं, छोटे से छोटे से बड़े, तो हम क्या करते हैं, भागा करते हैं। क्या करते हैं, भागा करते हैं, डिवाइड करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए नैनोमीटर से हमें जाना है किसमें, सेंटीमीटर में, नैनोमीटर से सेंटीमीटर में जाना है, छोटे से हमको जाना है यहाँ पर, तो इस प्रकार से आप, तो ये कुछ कन्वर्जन आपको पता होना चाहिए। ये हमने निकाला नैनोमीटर से मीटर में, ठीक है, नैनोमीटर को सेंटीमीटर में चेंज किया। अब आगे देख लेते हैं एम्पियर जो है किसकी मापने की इकाई है, कि एम्पियर किसके मापने की इकाई है, यानी कि एम्पियर किसका यूनिट है, तो इलेक्ट्रिकल करंट का यूनिट है। प्रतिरोध रेजिस्टेंस का इसका जो है रेजिस्टेंस का यूनिट ही क्या होता है, ओम होता है। पावर का यूनिट क्या होता है, वॉट होता है। और वोल्टेज किसका यूनिट है, तो ये हमने देखा है। अब आगे देखिए मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है, तो कहता है कि बिजली के नापने की इकाई है megawatt is the unit of measurement of electricity which, कहता है मेगावाट एक बिजली के नापने की इकाई है, वो क्या उस किसमें कि क्या क्या किया जाता है, तो देखिए जो पावर प्लांट जो होता है, जो electrical power plant, steam power plant, thermal power plant जो भी है, वहां पर जो बिजली उत्पन्न किया जाता है पावर प्लांट्स में, उस किसमें उत्पन्न किया जाता है, तो बड़े यूनिट में उत्पन्न किया जाता होगा, ठीक है। एक वाट दो वाट में तो बिजली उत्पन्न नहीं किया जा सकता, एक वाट दो वाट तीन वाट में बिजली उत्पन्न करके ही क्या फायदा है, तो जो बड़े बड़े पावर प्लांट्स या फिर पावर प्लांट्स में जो बिजली उत्पन्न किया जाता है वो मेगावाट में किया जाता है। पावर का एक बड़ा यूनिट में किया जाता है मेगावाट में, और एक मेगा बराबर होता है ten to the power six, और यहाँ पर हम कह सकते हैं एक मेगावाट बराबर ten to the power six watt के बराबर होता है, मतलब बहुत बड़ा यूनिट है वॉट का, पावर का, ठीक है। तो, तो जो पावर प्लांट्स में मेगावाट में ही बिजली उत्पन्न किया जाता है, उत्पादित किया जाता है, तो याद रखिएगा कि ये क्या किया जाता है, उत्पादित की जाती है, ठीक है। आगे हम लोग देख लेते हैं, सूची एक को दो से सम्मिलित कीजिए। तो यहां पर आपको क्या पता होना चाहिए, इसके बारे में आपको पता होगा कि ये जो त्वरण है, त्वरण मतलब एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन किसका यूनिट है, मीटर पर सेकेंड। बल का, फोर्स का यूनिट क्या है, न्यूटन है। आपका कार्य का यूनिट क्या है, जूल है। और आवेग, आवेग यानी कि इंपल्स होता है। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा है कि यूनिट measurement आपका जब physics खत्म होगा तो आपको सब पता हो जाएगा। इंपल्स क्या है, जब आप एक बड़ा फोर्स, याद रखिएगा फोर्स बड़ा हो, फोर्स बड़ा हो और टाइम बहुत छोटा हो, क्या हो, फोर्स बड़ा टाइम छोटा, तो वहां पर जो फोर्स लगता है जिस प्रकार का, तो उसे हम इंपल्स कहते हैं। बहुत तेज चोट आता है, बहुत तेज, मतलब कि अगर आपको एक तबड़ाक, एक झापड़ अगर बहुत तेजी से कोई मार दे तो आपको कैसा फील होगा? एक झापड़ बहुत फोर्स के साथ थोड़े समय के लिए आपको लगा दिया जाए तो कहेंगे कि इंपल्स हुआ। जो बैट्समैन है जब बैट बॉल पर मारता है थोड़े समय के लिए, बहुत कम समय के लिए उस पर एकदम फोर्स लगाता है, वो होता है इंपल्स। तो ज्यादा फोर्स कम टाइम के लिए लगे तो वो इंपल्स होता है। तो फोर्स इंटू टाइम क्या हो जाता है? इंपल्स हो जाता है। तो यहां से कह सकते हैं कि न्यूटन सेकेंड इंपल्स का यूनिट है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि निम्नलिखित में से एसआई यूनिट में कौन सुमेलित नहीं है। अच्छा, एसआई यूनिट में कौन सुमेलित नहीं है, तो यहां से क्या हो जाएगा बताइए। कार्य का यूनिट जूल है, जी हाँ एसआई यूनिट में जूल है। बल का यूनिट न्यूटन है, जी हाँ एसआई यूनिट में न्यूटन है। मास का यूनिट किलोग्राम है, जी हाँ। प्रेशर का यूनिट क्या, डाइन है, तो डाइन तो खुद एक फोर्स का यूनिट है, फोर्स का यूनिट है सीजीएस में, किसमें, सीजीएस सिस्टम में, centimetre gram centimetre centimetre gram second unit system में सीजीएस यूनिट में फोर्स का यूनिट है डाइन, तो प्रेशर का यूनिट तो हो ही नहीं सकता, तो ये गलत है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि निम्न में से किस राशि का मात्रक नहीं है। यहां पर बात किया जा रहा है कि बताइए कौन सा ऐसा फिजिकल क्वांटिटी है, कौन सा फिजिकल क्वांटिटी है जिसका यूनिट नहीं है, जिसका यूनिट नहीं है। तो याद रखिएगा यहां पर हम लोग एक बार इसे देखते हैं। प्रतिबल यानी कि स्ट्रेस होता है। स्ट्रेस क्या होता है? Force per unit area. Force क्या होता है? फोर्स क्या, सॉरी, स्ट्रेस क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया। तो इसका यूनिट तो हो ही जाएगा, इसका यूनिट होगा, फोर्स का यूनिट है। स्ट्रेन का, स्ट्रेन का यूनिट है क्या? स्ट्रेन क्या होता है? विकृति होता है। स्ट्रेन क्या होता है? विकृति होता है। और प्रेशर का यूनिट तो है ही, पास्कल बोलिए, बार बोलिए, जो भी बोलिए, तो यूनिट है। लेकिन यहां पर स्ट्रेन जो है जिसको विकृति कहा जाता है वो उसका यूनिट नहीं होता है, क्योंकि आपको मैं बता दूं, क्योंकि स्ट्रेन क्या है? एक रेशियो है। क्या है? रेशियो है। किसका रेशियो है? कि अगर आप किसी बॉडी पर, ऑब्जेक्ट पर, चीजों पर, वस्तु पर अगर कोई फोर्स लगाते हैं, ठीक है, फोर्स लगाते हैं तो उसके डायमेंशन में क्या होगा? चेंज हो जाएगा, ठीक है, उसके डायमेंशन में चेंज हो जाएगा। और चेंज डायमेंशन, चेंज्ड डायमेंशन, जो भी फोर्स लगाने के बाद चेंज्ड होगा, और चेंज्ड से पहले जो उसका मूल डायमेंशन होगा, जो उसका मूल, मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि जो इनिशियल, इनिशियल टाइम में जो उसका शेप होगा, आकृति होगा, जैसा होगा वो वाला शेप, और जो चेंज होला, हुआ है शेप, उसके रेशियो को कहा जाता है आपका स्ट्रेन, कि उसमें कितना विकृति आई, कितना विकृति आया। एक measurement है कि कितना विकृति आया। पहले अगर आपके पास कोई सामान था, आपने उसे एक हथौड़ा मारा, आपका सामान चेंज हो गया, उसका शेप चेंज हो गया, उसका आकृति चेंज हो गया, तो वो दोनों का चेंज जो जो चेंज डायमेंशन में हुआ उसका रेशियो को कहा जाता है स्ट्रेन। तो रेशियो का यूनिट तो होता ही नहीं, क्योंकि यहां पर भी डायमेंशन का यूनिट मीटर में ही दे देंगे, यहां पर भी मीटर में दे देंगे, तो जो भी यूनिट होगा उसको अगर रेशियो में चेंज किया जाए तो रेशियो का कोई यूनिट नहीं होता, तो स्ट्रेन का कोई यूनिट नहीं है। तो यहां से क्या हो जाएगा? स्ट्रेन का यूनिट नहीं होता है। अब आगे देख लेते हैं कहता है यहाँ पर देख लीजिए कि, कि क्या है, वॉट का यूनिट, वॉट किसका यूनिट है, तो वॉट शक्ति का यूनिट है, पावर का यूनिट है। नॉट किसका यूनिट है भैया, नॉटिकल माइल किसका यूनिट है, कैलोरी किसका यूनिट है। तो इसको एक एक करके आपको बता, तो ये जो नॉट है, जब आप कोई स्पेस चलता है समुद्र में, समुद्र में, सागर में कोई स्पेस चलता है, तो वो स्पेस किस गति से, जैसे कि अभी हम लोग का ट्रेन चलता है ज़मीन पे, तो उसको कैसे किलोमीटर पर आवर में मेजर करते हैं, तो, तो वही कहता है कि जब समुद्र में जो जहाज़ चलता है, जो शिप चलता है, उसका जो कितना स्पीड है उसको मेजर करते हैं हम लोग किसमें, नॉट में करते हैं। तो क्या हो जाएगा, नॉट समुद्री जहाज़ की गति को मेजर किया जाता है। नॉटिकल माइल के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, एक नॉटिकल माइल बराबर होता है अठारह सौ बावन मीटर, और इसका यूज क्यों किया जाता है, तो समुद्र में जो किया जाता है नौका संचालन वगैरह में नॉटिकल माइल। वहीं पर कैलोरी जो होता है हीट का यूनिट है, कैलोरी किसका यूनिट है, हीट का यूनिट है। तो ये सब हम लोग यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अब आगे देख लेते हैं, जो जूल किसका यूनिट है, जूल है आपका कार्य का यूनिट, ठीक है। एम्पियर किसका यूनिट है, इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट है। वॉट किसका यूनिट है, तो वॉट होता है पावर का यूनिट। वोल्ट किसका यूनिट होता है, जैसे कि पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर है, ठीक है, इसे विभवांतर कहते हैं। और कैलोरी जो यूनिट है वो उष्मा का है। तो ये सब आप लगा सकते हैं आसानी से। देखिए नॉट फिर से आ गया, नॉट फिर से आ गया कि इसमें क्या है, जो देख लेंगे हम लोग। देखिए जैसे अभी हमने देखा था कि जो नॉटिकल माइल होता है, जिसे समुद्री दूरी कहा जाता है, तो समुद्र में दूरी को मापने के लिए किसका यूज किया जाता है, एक नॉटी, नॉटिकल माइल में किया जाता है, उसको मेजर किया जाता है नॉटिकल माइल में। और एक नॉटिकल माइल बराबर क्या होता है, अठारह सौ बावन मीटर होता है। इसके बारे में हमने देखा था 1.852 किलोमीटर भी इसको बोल सकते हैं, ठीक है। और अगर ये तो जैसे कि समुद्री दूरी को नापते हैं हम लोग नॉटिकल माइल में, तो समुद्री दूरी पर यूनिट टाइम क्या हो जाएगा, नॉट, वहां का स्पीड पता चल जाएगा, ठीक है। तो समुद्र में, समुद्र में जो जहाज या फिर सीप चलता है उसका measurement, उसके उस कितने गति से चल रहा है, कितना स्पीड से चल रहा है, उसको कैसे हम लोग करेंगे, तो one nautical mile per second, nautical mile per second बराबर क्या होता है, इसको जो मेजर करते हैं उसे नॉट कहा जाता है। क्या कहा जाता है, नॉट कहा जाता है। तो नॉटिकल माइल पर सेकेंड क्या होगा, अठारह सौ बावन मीटर पर सेकेंड। एक, एक नॉटिकल माइल बराबर क्या हो जाएगा, एक नॉटिकल, एक नॉट बराबर क्या हो जाएगा, one point one point eight five two kilometre पर घंटा। एक नॉट, एक नॉट बराबर क्या हो जाएगा, वन पॉइंट। तो अगर कोई जहाज एक नॉट से चल रहा है तो इसका मतलब है कि वह one point eight five two kilometre प्रति आर से चल रहा है। तो नॉट क्या हो जाएगा, जहाज के चाल की माप है, जहाज की चाल की माप है। वहीं पर आपका नॉटिकल माइल क्या है, तो नौ संचालन में प्रति प्रयुक्त दूरी की इकाई है, ठीक है। एंगस्ट्रॉम क्या है, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई, जो, जो लाइट है उसका वेवलेंथ का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, एंगस्ट्रॉम में ही हमें मेजर करते हैं और एंगस्ट्रॉम को हम डिनोट करते हैं इसमें। और एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten to the power minus ten metre और ये लाइट का वेवलेंथ का यूनिट होता है। अच्छा, प्रकाश वर्ष क्या समय के मापन की इकाई है, तो जी नहीं, प्रकाश वर्ष समय के मापन की इकाई नहीं है, प्रकाश वर्ष दूरी के मापन की इकाई है। एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, याद कर लीजिए इसे, nine point four six into ten to the power fifteen metre.
अब हम लोग देख लेते हैं एक हॉर्स पावर में, एक हॉर्स पावर में कितने वॉट होते हैं। एक हॉर्स पावर में वॉट होता है आपका 746 वॉट. क्या होता है? 746 वॉट. इसको आप तो जानते ही होंगे, भली भांति आप जानते होंगे इस बात को। और वॉट होता है जूल पर सेकंड, तो ये सब हम लोगों ने देख लिया था। अब आगे देख लेते हैं कि जो यहाँ पर एक दो लिस्ट दिया गया है उसको मेजर मिलाना है, जैसे कि तरंग दैर्ध्य, तो वेवलेंथ ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। दाब का यूनिट पास्कल होता है, ठीक है। ऊर्जा, ऊर्जा किसमें मेजर किया जाता है बताइए? ऊर्जा जो मेजर किया जाता है, ऊर्जा हो गया आपका, एनर्जी हो गया, जो वो जूल में कैलोरी में ही मेजर किया जाता है, तो ठीक है ये। अच्छा, हाई वेलोसिटी मतलब जैसे एरोप्लेन वगैरह का स्पीड होता है वो हाई वेलोसिटी के साथ चलता है, एरोप्लेन फ्लाइट ये सब क्या होता है, हाई वेलोसिटी के साथ चलता है। और उसको हम लोग किसमें यूज कर, किसमें मेजर करते हैं? मैक में मेजर करते हैं। किसमें? मैक संख्या में मेजर करते हैं। जब हम लोग साउंड वर्क पढ़ेंगे तो वहाँ मैक, मैक के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, तो याद रखिएगा हाई वेलोसिटी को मेजर हम लोग करते हैं मैक में। तो ये सब क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार तीनों सुमेलित है, आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा। एक माइक्रोन कितने लंबाई को प्रदर्शित करता है? एक माइक्रोन के बराबर क्या होगा? एक माइक्रोन के बराबर क्या होगा आपको बताना है यहाँ पर। एक सेंटीमीटर का, एक सेंटीमीटर का दस हजारवां भाग, ठीक है, एक सेंटीमीटर का दस हजारवां भाग क्या होता है? वो होता है आपका एक माइक्रोन। क्या होता है? एक माइक्रोन के बराबर। तो यहाँ पर एक माइक्रोन को हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं। माइक्रोन को किससे डिनोट किया जाता है? म्यू से डिनोट किया जाता है। और एक सेंटीमीटर का दस हजारवां भाग, दस हजारवां भाग क्या होता है? माइक्रोन होता है। तो याद रख लीजिएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा, ten to the power minus four centimetre of मतलब जो होता है वो एक माइक्रोन के बराबर होता है, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब यहाँ से देख लेते हैं कि कौन सा एक सुमेलित नहीं है, क्या इसका इंग्लिश दिया गया है? तो जी हाँ दिया गया है। अब यहाँ से देख लेते हैं क्या डेसिबल जो है वो डेसिबल में साउंड, जो साउंड का लाउडनेस होता है, जो साउंड का लाउडनेस होता है, जो साउंड कितना प्रबल है कितना प्रबल नहीं है, तो उसको मेजर हम लोग करते हैं डेसिबल में। जैसे कहा जाता है कि इतने डेसिबल का ध्वनि हमारे लिए सही है, इतने डेसिबल का ध्वनि हमारे लिए सही नहीं है, तो कहा जाता है कि साउंड का जो लाउडनेस है, साउंड का जो लाउडनेस है वो डेसिबल में जब मापा जाता है। हॉर्स पावर, पावर का ही यूनिट है, तो बिल्कुल सही। नॉटिकल माइल किसका यूनिट है? तो जो नौका संचालन है या फिर समुद्र में जो जिस दूरी में मेजर किया जाता है उसे नॉटिकल माइल में मेजर किया जाता है, इसके बारे में तो हमें पता है। समुद्री दूरी। और सेल्सियस क्या हीट का यूनिट है? सेल्सियस क्या हीट का यूनिट है? तो जी नहीं, सेल्सियस है टेम्परेचर का यूनिट। क्या है? सेल्सियस है टेम्परेचर का यूनिट, ना कि हीट का यूनिट। हीट का यूनिट क्या होता है? हीट का यूनिट, एनर्जी का यूनिट कैलोरी होता है। क्या होता है? कैलोरी। तो ये सब हमें पता है। अब हम लोग आगे चलते हैं। यहां पर दिया गया है कि which one of the following is not a unit of heat. कहा है कि हीट का यूनिट नहीं। देखिए अभी हमने देखा था हीट का यूनिट कैलोरी होता है, तो किलो कैलोरी भी होगा, किलो जूल भी होगा, ठीक है। तो हीट का यूनिट ये तीनों है, लेकिन वॉट जो है पावर का यूनिट है। वॉट किसका है? पावर का यूनिट है, तो इसीलिए ये वाला सही ये हो जाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं एक किलोमीटर दूरी किसके बराबर है, तो ये कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, एक हज़ार मीटर के बराबर है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक पिकोग्राम, सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है, तो पिकोग्राम जो होता है वो आपका होता है ten to the power minus twelve gram. एक पिकोग्राम के बराबर होता है ten to the power minus twelve gram, ठीक है, एक पिकोग्राम। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। अच्छा, ये जो ten to the power minus six gram है वो कितना है, तो एक माइक्रोग्राम है। कितना? एक माइक्रोग्राम है, एक माइक्रोग्राम, या फिर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एक माइक्रोग्राम, एक माइक्रोग्राम। तो ये कितना हो जाएगा? Ten to the power minus six gram. Ten to the power minus nine क्या है भैया? Ten to the power minus nanogram हो जाएगा, क्योंकि हम जा, जानते हैं। और ten to the power minus fifteen क्या हो जाएगा? फेमटोग्राम हो जाएगा, क्योंकि अभी हम देखा था कि फर्मी जो है वो ten to the power minus fifteen होता है और इसे हम लोग मेजर करते हैं तो फेम, फेमटोमीटर भी कहा जाता है, जो मेजर जिससे किया जाता है। तो यहाँ पर एक ten to the power minus fifteen जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? फेमटोग्राम हो जाएगा, फेमटोग्राम के बराबर, ठीक है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है, फेमटोग्राम। अच्छा, ten to the power minus twelve ये हो गया आपका पिकोग्राम, ये आपको पता होगा। और ये जो लास्ट में चार्ट दिया गया था, जो क्लास लिया गया था, तो उसके बारे में आप वो चार्ट कर लीजिएगा, जरूर कीजिएगा, ठीक है। और ten to the power minus nine क्या हो जाएगा? नैनो हो जाएगा, नैनोग्राम के बराबर। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। देखिए पास्कल किसकी इकाई है? Pascal is the unit of क्या? ह्यूमिडिटी की इकाई है, प्रेशर की है, रेन की है या टेम्परेचर की है? तो पास्कल जो है वो आपका प्रेशर का यूनिट है। सबसे पहले ये प्रेशर का यूनिट है, तो प्रेशर क्या होता है? प्रेशर जैसे कि आपके ऊपर प्रेशर है, ये ऐसा कहा जाता है ना, हमारे ऊपर बहुत प्रेशर है, तो प्रेशर या फिर ये कहें हम किसी ऑब्जेक्ट पर, किसी सब्जेक्ट पर, किसी सरफेस पर अगर प्रेशर लगाते हैं, ठीक है, तो कहता है कि पर यूनिट एरिया पर, पर यूनिट एरिया पर हम कितना फोर्स लगा रहे हैं, जब मेजर करते हैं तो वही बताता है कि हाँ इतने एरिया पर इतना फोर्स, इतना अमाउंट का फोर्स लग रहा है, इतना मैग्नीट्यूड का फोर्स लग रहा है, तो कहलाता है वो प्रेशर। क्या कहलाता है? प्रेशर कहलाता है। और फोर्स का यूनिट क्या होता है? न्यूटन होता है, और एरिया का यूनिट मीटर स्क्वायर होता है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर प्रेशर का यूनिट हो गया। और जैसे कि फोर्स का यूनिट क्या है? केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो हम पास्कल न्यूटन साहब के नाम पर फोर्स का यूनिट रख दिए, उसीलिए इसीलिए उसी तरह पास्कल साहब के नाम पर, पास्कल साहब के नाम पर भी प्रेशर का यूनिट रखा गया है, पास्कल साहब के नाम पर। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसकी इकाई क्या है। तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर का यूनिट होता है, जूल होता है क्या? जी नहीं। नॉट होता है क्या? तो नॉट तो के, किसका यूनिट है? नॉट जो है, जब हम लोग समुद्र में जो जहाज चलती है उसके गति को जो मेजर किया जाता है समुद्र में, समुद्र में जो जहाज की गति है उसको मेजर किया जाता है किसमें, नॉट में, और वहां पर दूरी को किसमें मेजर किया जाता है, नॉटिकल माइल में, और nautical mile per unit time जो होता है वो नॉट कहलाता है। इसके बारे में हमने पता, हमने, हमने बात किया है। ओम किसका यूनिट है, ओम है आपका रेजिस्टेंस का यूनिट, और रेजिस्टेंस क्या, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का यूनिट ओम है। रेसिस्टिविटी का यूनिट हमने देखा। जूल किसका यूनिट है, जूल है आपका वर्क का यूनिट, ठीक है। और बार किसका यूनिट है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का यूनिट है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का यूनिट है बार। और अभी हमने देखा था कि प्रेशर का यूनिट है पास्कल, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो एक बार बराबर कितना होता है, एक बार बराबर याद रखिएगा ten to the power five pascal होता है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर कितने दाब के, देखिए यहां पर जो दिया गया है एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर कितने प्रेशर के समतुल्य है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर एक बार के, लगभग एक बार के। देखिए यहां पर किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है, क्या दिया गया है, किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसको चेंज करना होगा डाइन में, और डाइन से हमें चेंज करना होगा, जैसे कि अभी हमने देखा कि एक बार बराबर क्या होता है, एक बार बराबर होता है आपका ten to the power five pascal, और पास्कल किसका यूनिट है, ten to the power five newton per metre square, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज करना होगा, तब जाकर के क्या आ जाएगा, वन बार के बराबर। तो इसको आपको कमेंट में बताना है कि किस प्रकार से, देखिए कन्वर्जन आपको पता होना चाहिए। अब हम देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी स्केलर क्वांटिटी है। अब स्केलर क्वांटिटी कौन सी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जिसके पास केवल मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता। वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होता और देखिए वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है, ठीक है। तो अगर कोई वेक्टर क्वांटिटी है तो उसके मैग्नीट्यूड में अगर चेंज नहीं हो रहा है तो डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, ठीक है। अगर मैग्नीट्यूड में चेंज नहीं हो रहा है, डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, तो क्या वेक्टर क्वांटिटी चेंज नहीं होगा? तो जी हाँ होगा, ठीक है। या फिर दोनों चेंज नहीं हो तभी जाकर के नो चेंज होगा, ठीक है। दोनों चेंज नहीं हो, दोनों में से कोई भी एक चेंज होगा तो वेक्टर क्वांटिटी चेंज होगा। ये हमने इसीलिए बताया क्योंकि इसका जरूरत पड़ेगा। और स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जिसके पास केवल मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। चलिए हम यहां पर देख लेते हैं फोर्स क्या एक वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स क्या एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो जी हाँ फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेग यानी कि velocity displacement per unit time होता है, तो ये क्या वेक्टर क्वांटिटी है, तो जी हाँ वेक्टर क्वांटिटी। एक्सेलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये भी है, ये भी है। प्रेशर एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है, एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, और ये है आपका स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं आगे कि तेल का एक बैरल निम्न में से कितने के बराबर, तो याद रखिएगा कि जो तेल का एक बैरल है वो आपका एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। एक सौ उनसठ लीटर बराबर एक बैरल, और बैरल में ही मेजर किया जाता है, बड़े-बड़े लेवल पर जो तेल पेट्रोलियम है वो बैरल में मेजर किया जाता है, तो याद रख लीजिएगा एक सौ उनसठ लीटर। और अगर आपको इससे पूछ लिया जाए कि क्यूबिक लीटर में क्या होगा, ठीक है, या फिर बहुत सारे मतलब पूछा जाएगा अगर इसको कन्वर्ट करने के लिए तो आपको कन्वर्जन पता होना चाहिए। अगर आप कहेंगे कि कन्वर्जन बता दीजिए तो आपको एक क्लास लेंगे 20 या 25 मिनट का कन्वर्जन उसमें आपको बता दिया जाएगा। लंबाई का न्यूनतम इकाई क्या है, यानी कि मिनिमम जो यूनिट है लंबाई का, लेंथ का, वो क्या है, तो आप लोग बताइए कि जो फर्मी मीटर, अभी हमने देखा था कि जो फर्मी मीटर है ten to the power minus fifteen metre, वो लंबाई का क्या है यहाँ पर न्यूनतम मीटर है, क्योंकि माइक्रोन क्या होता है ten to the power minus six metre के बराबर, नैनोमीटर होता है ten to the power minus minus nine metre और एंगस्ट्रॉम होता है ten to the power minus ten metre. इससे वेवलेंथ, लाइट का वेवलेंथ जो है इसको मेजर किया जाता है, ठीक है। वहीं पर नैनोमीटर वगैरह, तो इसको आपको कन्वर्ट करने आना चाहिए। फर्मी मीटर जो है, फर्मी मीटर में लेंथ, लेंथ का एक छोटा इकाई है, लंबाई का छोटा इकाई है, जिससे हम लोग क्या मेजर करते हैं, तो एटॉमिक साइज को मेजर किया जाता है। क्या? एटॉमिक साइज को मेजर किया जाता है, एटॉमिक साइज फर्मी मीटर में मेजर किया, और जिससे मेजर किया जाता है फर्मी मीटर में उसको कहते हैं हम लोग फेमटोमीटर। क्या कहते हैं? फेमटोमीटर कहते हैं। तो ये सब, सब बात पता होना चाहिए। अब हम लोग देख लेते हैं आगे, यहाँ दिया गया है कि बताइए क्यूसेक से क्या माप मेजर किया जाता है, बाइट किसका यूनिट है, रिक्टर क्या है, बार क्या है, तो ये सब पता आपको होना चाहिए, ठीक है। अब यहां से देखते हैं कि जो क्यूसेक है, क्यूसेक है क्यूबिक मीटर, जो क्यूबिक फीट प्रति सेकेंड, इसे कहा जाता है क्यूसेक। क्या कहा जाता है? क्यूबिक फीट पर सेकेंड, इसको शॉर्ट फॉर्म में कह दिया गया क्यूसेक। और क्यूसेक जो है, अगर कोई, कोई फ्लो हो रहा है, ठीक है, टर्बुलेंट फ्लो हो रहा है, किसी टाइप का बहुत ज़्यादा फ्लो हो रहा है, तो वहां पर कितना क्यूबिक फीट, यानी कि कितना फीट पर सेकेंड में वहां से फ्लो हो रहा है, उसको हम लोग क्यूबिक सेकेंड में, क्यूबिक पर सेकेंड में मेजर करते हैं। और किसी भी फ्लो का, किसी भी फ्लो का रेट measurement किया जाता है क्यूबिक फीट पर सेकेंड से। बाइट जो है वो कंप्यूटर के क्षेत्र में यूज किया जाता है, ठीक है। बाइट जो है वो क्या है आपको पता होगा, एक बीट एक बाइट, तो ये सब यहाँ पर करने का मतलब बात नहीं है, आप लोग इसके बारे में जरूर जानते होंगे। तो बाइट बीट ये सब तो कंप्यूटर से रिलेटेड है, ठीक है। रिक्टर क्या है, भूकंप की तीव्रता इससे मेजर, मेजर की जाती है रिक्टर से। और बार क्या है, प्रेशर का यूनिट है, ठीक। अब हम लोग आगे देख लेते हैं कि जो ये यहाँ पर कहता है निम्नांकित में से कौन से एक वायुमंडल ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है। Not nautical mile per hour होता है, ठीक है, तो नॉट जहाज की गति को मापा जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप ये देखिएगा, तो यहां से क्या हो जाएगा कि जो ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है वो किसमें मापी जाती है, डॉब्सन में मापी जाती है। याद रखिएगा डॉब्सन यूनिट में, डॉब्सन यूनिट में ओजोन परत की मोटाई नापी जाती है, ठीक है। डॉब्सन यूनिट में ओजोन परत की मोटाई नापी जाती है। देखिए एक डॉब्सन यूनिट के बराबर क्या हम लोग कह सकते हैं, टेन माइक्रोमीटर। अगर एक डॉब्सन यूनिट की मोटाई है तो कह सकते हैं कि यहाँ पर ओजोन परत की मोटाई टेन माइक्रोमीटर के बराबर है। तो ये सब कुछ हम लोगों ने यूनिट्स एंड measurement में देख लिया। इसके आगे हम लोग अभी हम लोग मोशन और फोर्स कर रहे हैं, अच्छे से उस क्लास को कीजिएगा और मोशन और फोर्स का पूरा मैकेनिक्स को एकदम पूरा धुआं धुआं करके एकदम हलवा बना करके आपके सामने रख देंगे, आप उसे धर के खा जाइएगा। मतलब आपको पूरा इजी, आपके लिए physics केमिस्ट्री बायोलॉजी पूरा आसान कर दिया जाएगा। कंटेंट में कोई कमी नहीं है, कंटेंट में कोई कोई कमी नहीं है, बस आपके सपोर्ट की जरूरत है। अगर आपने सपोर्ट कर दिया, देखिए अगर एक छोटे प्लेटफॉर्म पर इस तरह का कंटेंट अभी आपको दिया जा सकता है कि तो जब यह कंटेंट या, या जो प्लेटफॉर्म है, अगर आप इसे सपोर्ट करेंगे, अगर आपके सब, आपका सपोर्ट मिलेगा तो हमें मेहनत करने के लिए मोटिवेशन मिलेगी, हमें मेहनत करने को मनोबल मिलेगा। और जब हमें मनोबल, जब हमारा मनोबल मोटिवेशन हाई रहेगा तो आपके लिए किस प्रकार का कंटेंट मिलेगा, तो आप इस बात को सोच सकते हैं। तो आप यहाँ से आप अगर चाहें तो इस चैनल Pariksha halt 247 को सपोर्ट कर सकते हैं। और आपके सपोर्ट करने का क्या है, आपका एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। तो दोस्तों ये जरूर कीजिएगा। इस सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलेगी अच्छे से अच्छे कंटेंट आप तक पहुंचाने के लिए। इसके बाद हम लोग और सब घटना चक्र में पॉलिटी है, हिस्ट्री है, सब कुछ कवर करेंगे। साथ ही साथ और सब जो भी अगर जैसे झारखंड का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो झारखंड जीके हो गया, बिहार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बिहार जीके हो गया, सब कुछ यहाँ पर कंप्लीट करवाया जाएगा। तो इसके बाद हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।